Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu Hub online classes के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड, आज हम राजस्थान की जिला दर्शन के ऊपर क्लास स्टार्ट करने वाले हैं। राजस्थान के जितने भी जिले हैं, 33 जिलों के ऊपर हम वीडियो बनाएंगे, उनका हम एंड टू एंड डिस्कशन करेंगे। ठीक है, डिस्कशन का हमारा पॉइंट क्या रहेगा फ्रेंड कि इसकी जो जिला है इसकी स्थापना कब हुई है, इसके उपनाम क्या है, ठीक है, इसका इसमें कौन से मंदिर हैं, मेले हैं, इस जिले की क्या विशेषताएं हैं, कोई इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं, खनिज संपदाओं के बारे में भी, वन संपदाओं के बारे में भी, इन सब के ऊपर हम एंड टू एंड हमारा डिस्कशन रहेगा। ये एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग होने वाला है जो जिससे क्या होता है कि राजस्थान के कोई भी एग्जाम में इस जो टॉपिक मैं आपको बना के दूंगा राजस्थान जिला दर्शन, इसमें से 100% क्वेश्चंस आएंगे ही आएंगे। ठीक है, और मेरा मोटो क्या रहेगा फ्रेंड, पहले मैं आपको ये पूरा एक जिला पढ़ाऊंगा, फिर मैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी आपको करवाऊंगा, जिससे क्या हो कि आपका जो है जिला पूरा कंप्लीट हो जाए। तो मैं पूरे सारे जिले और उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में आपको पूरा पढ़ाने की कोशिश करूंगा दोस्तों। ठीक है, तो आज का जो हमारा टॉपिक है, आज जो हम जिला स्टार्ट करने वाले हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट जिला है, उससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, इसलिए मैं पहले उन इंपॉर्टेंट जिला को पहले ले रहा हूं, पहले मैं उन जिलों के ऊपर डिस्कस करूंगा दोस्तों। ठीक है, क्लियर है। तो पहले होगा आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं that is Udaipur. आज हम उदयपुर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो इसके जब हम उदयपुर के बारे में डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, तो हमें क्या क्या चीज़ों के ऊपर डिस्कस करना चाहिए, आइए देखते हैं। हम उदयपुर की स्थापना के ऊपर डिस्कस करेंगे, हम उदयपुर के उपनाम के ऊपर डिस्कस करेंगे, हम उदयपुर से रिलेटेड सभ्यताओं के बारे में डिस्कस करेंगे फ्रेंड, हम उदयपुर के भौगोलिक नाम के ऊपर डिस्कस करेंगे, हम उदयपुर के जो झील है, क्योंकि उदयपुर को झीलों की नगरी कहा जाता है, तो उदयपुर के प्रमुख झीलों की स्थिति के बारे में वर्णन करेंगे, नॉलेज लेंगे। अभ्यारण्य, यहाँ उदयपुर में सबसे ज़्यादा अभ्यारण्य है, हम उदयपुर के अभ्यारण्य के बारे में डिस्कस करेंगे। मेला, कौन कौन से मेले होते हैं यहाँ पे उदयपुर सिटीज़ के अंदर, उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। मंदिर, कौन कौन से इंपॉर्टेंट प्रमुख मंदिर हैं उन सबको हम इसमें देखेंगे। खनिज संपदा, कौन कौन सी खनिज जो है उदयपुर के लिए में प्रसिद्ध है, मतलब कौन कौन सी खनिज की बाहुल्यता है उदयपुर के अंदर, हम उन सब के ऊपर डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो जो हमारा उदयपुर जिला है उसको अगर हम कवर कर रहे हैं तो उसको हमें कवर करने के लिए उदयपुर की स्थापना, उदयपुर के उपनाम, उदयपुर की सभ्यता, उदयपुर के भौगोलिक नाम, उदयपुर के झीलों का वर्णन, उदयपुर का अभ्यारण्य, मेला, मंदिर और खनिज, इन सब के ऊपर अगर हमने डिस्कस कर लिया तो आप समझो कि आपका उदयपुर का जो टॉपिक है वो that is एकदम से क्लियर हो जाएगा। और उदयपुर के उदयपुर जिले से अगर कोई भी क्वेश्चंस आपके पास आता है दोस्तों, तो उसको आप एकदम से सही करोगे। ठीक है, वीडियो नो डाउट थोड़ा बड़ा होगा, क्योंकि इसके अंदर हम अगर इन सब चीज़ों का पूरा डिस्कशन करेंगे तो मोस्टली ये वीडियो लंबा होना ही है, ठीक है। लेकिन मैं आपको प्रॉमिस करता हूँ, आप मुझे जितना टाइम दोगे इस वीडियो को देखने के लिए, उतना उससे ज़्यादा मैं आपको इस वीडियो में रिटर्न दूंगा। मतलब आपके एक घंटे के अंदर मैं आपको पूरा उदयपुर सिटी का ब्रीफ करा दूंगा। आपके कोई भी क्वेश्चन जो है वो उदयपुर सिटी से गलत नहीं होंगे दोस्तों, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं उदयपुर की स्थापना से लेकर। उदयपुर की स्थापना महाराणा उदय सिंह ने की है। उदयपुर की स्थापना किसने की है? महाराणा उदय सिंह ने। कब की है? पंद्रह सौ उनसठ, वन फाइव फाइव नाइन, पंद्रह सौ उनसठ के अंदर की, फिफ्टी नाइन के अंदर हुई है, ठीक है। तो ये बात क्लियर हो गई आपको दोस्तों। जो उदयपुर है, उदयपुर की स्थापना किसने की है? महाराणा उदय सिंह ने की है। और कब की है? पंद्रह सौ उनसठ में की है। किसके किनारे की है? पिछोला झील। अभी इन झीलों के बारे में हम अलग से डिस्कशन करेंगे इसी इसी वीडियो के अंदर। अभी केवल आप इतना तो सुन लो कि जो उदयपुर सिटी है वो किस झील के किनारे बनी हुई है? पिछोला झील के किनारे बनी हुई है, ठीक है। और उदयपुर सिटी की जो स्थापना किसने की है? महाराणा उदय सिंह ने की है। तो महाराणा उदय सिंह ने भी यहाँ पे उदय सागर झील का भी निर्माण किया है। कहाँ पे? उदयपुर में। महाराणा उदय सिंह ने यहाँ पे उदय सागर झील का भी निर्माण किया है और उदयपुर को बसाया है, ठीक है। तो अब आपको दोस्तों ये क्लियर हो गया होगा कि उदयपुर की स्थापना महाराणा उदय सिंह ने पिछोला झील के किनारे की है और महाराणा उदय सिंह ने भी यहाँ पे भी एक झील का निर्माण किया है। उस झील का नाम महाराणा उदय सिंह ने उदय सागर झील रखा है। कोई कंफ्यूजन है आपको दोस्तों? देखो सिंपल सा अभी हम स्थापना के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं, तो महाराणा उदय सिंह का नाम आप ध्यान रखो। उदयपुर की स्थापना उदय सिंह के नाम पर ही उदयपुर रखा गया है। तो महाराणा उदय सिंह ने महाराणा उदयपुर की स्थापना की है। नेक्स्ट, पिछोला झील के किनारे ये इसको स्थापित किया गया है और जो महाराणा उदय सिंह ने यहाँ पे उदय सागर झील का निर्माण कराया है। क्लियर है? अब हम आगे चलते हैं उपनाम। अब हम क्या देख रहे हैं, जो उदयपुर सिटी है, उदयपुर जिला है, उसके उपनाम या उसके अन्य नाम कौन-कौन से हैं। तो उदयपुर सिटी के अन्य नाम में पहला आता है पूर्व का वेनिस, पूर्व का वेनिस, राजस्थान का कश्मीर, सैलानियों का शहर, फाउंटेन व माउंटेन सिटी, सितारों का शहर, भारत का वियना और झीलों की नगरी। ये जो हैं उदयपुर के उपनाम हैं या उदयपुर के अन्य नाम आप कह सकते हो। कौन-कौन से हैं दोस्तों? पूर्व का वेनिस, राजस्थान जो उदयपुर है उसको आप पूर्व का वेनिस कह सकते हो, राजस्थान का कश्मीर बोल सकते हैं, सैलानियों का शहर बोल सकते हैं, फाउंटेन व माउंटेन सिटी बोल सकते हो आप इसको, सितारों का शहर बोल सकते हो, भारत का वियना और झीलों की नगरी।
ये जो है उदयपुर के उपनाम है। ठीक है फ्रेंड, तो एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। अगर हम उदयपुर के बारे में पढ़ेंगे तो हम उदयपुर की स्थापना, उदयपुर के उपनाम, उदयपुर की सभ्यता, भौगोलिक नाम, झीलें, अभ्यारण्य, मेला और मंदिर एंड खनिज के बारे में डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों इस इस वीडियो के अंदर। अब देखो स्थापना, उदयपुर की स्थापना महाराणा उदय सिंह द्वारा की गई है। किसके द्वारा? महाराणा उदय सिंह द्वारा की गई है। कब की गई है? पंद्रह सौ उनसठ, वन, वन, फिफ्टीन फिफ्टी नाइन के अंदर, मतलब पंद्रह सौ उनसठ के अंदर महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर की स्थापना की है। क्लियर है दोस्तों? नेक्स्ट, किसके किनारे की है? पिछोला झील के किनारे की है। उदयपुर की स्थापना पिछोला झील के किनारे की थी। किसने? महाराणा उदय सिंह ने। और महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर के अंदर उदय सागर झील का निर्माण कराया है। देखो क्या बात है, आपको याद हो जाएगी। महाराणा उदय सिंह ने उदयपुर में उदय सागर झील का निर्माण कराया है। ठीक है, अब देखो इसके उपनाम, उपनाम कौन कौन से हैं फ्रेंड? ये है एक तो पूर्व का वेनिस, राजस्थान का कश्मीर, सैलानियों का शहर, फाउंटेन और माउंटेन सिटी, झीलों की नगरी, सितारों का शहर और भारत का वियना। ठीक है, क्लियर है। अब हम इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर डिस्कस करेंगे। देखो क्या है इंपॉर्टेंट फैक्ट के अंदर कि गुजरात से सर्वाधिक सीमा उदयपुर की लगती है। गुजरात जो है, अगर आप बात करो गुजरात, तो गुजरात से जिसकी सीमा सबसे ज्यादा लगती है वो सिटी कौन सी है? वो सिटी है एकमात्र उदयपुर। उदयपुर की में से, गुजरात से सर्वाधिक सीमा जो है वो उदयपुर की लगती है। क्लियर है। सर्वाधिक अंतर्राज्य सीमा बनाने वाला जो संभाग है, सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला जो संभाग है वो भी उदयपुर है। क्लियर है दोस्तों? अंतर्राज्य सीमा मतलब अंतर्राज्यीय सीमा का मतलब क्या होता है? राज्यों के साथ जो और अन्य राज्य हैं भारत के, उन सब राज्यों के साथ में सीमा बनाने वाला जो संभाग है, संभाग वो कौन सा है? उदयपुर है। गुजरात से सर्वाधिक जो जिला लगता, सीमा लगती है वो कौन सा सिटी है? वो उदयपुर है। राजस्थान का सबसे प्राचीन रियासत है मेवाड़। राजस्थान की जो सबसे प्राचीन रियासत है वो है मेवाड़। ठीक है, अभी इंपॉर्टेंट फैक्ट आपने देख लिया, वापस इसको एक बार देखते हैं कि गुजरात से सर्वाधिक सीमा जो है वो उदयपुर की लगती है। दूसरा, सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा वाला जो संभाग अगर आपको पूछा जाए तो आप बोलोगे उदयपुर। राजस्थान की सबसे प्राचीन रियासत की अगर बात की जाए फ्रेंड तो आप बोलोगे मेवाड़। क्लियर। नेक्स्ट, सभ्यता। अगर आपसे पूछा जाए कि यहाँ पे कौन कौन सी सभ्यताएं थी तो आप बोलोगे आहड़ सभ्यता, बालाथल सभ्यता, धोली मगरा सभ्यता, इसबाल सभ्यता और झाड़ोल सभ्यता। बस इनका नाम नाम याद रख लो, आपके लिए सफिशिएंट है। कौन कौन सी सभ्यताएं हैं यहाँ पे, तो आप बोलोगे आहड़ सभ्यता, बालाथल सभ्यता, धोली मगरा सभ्यता, इसबाल सभ्यता और झाड़ोल सभ्यता। ठीक है, ये सभ्यताएं जो पनपी है कहाँ पे? उदयपुर के अंदर। नेक्स्ट है भौगोलिक नाम। देखो, एक तो है भोराट का पठार। उदयपुर के कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य का जो पठारी भाग है वो भोराट का पठार कहलाता है। भोराट का पठार ऊंचाई में तीसरे नंबर पर है। तो उदयपुर के अंदर आपको भोराट का पठार मिलेगा। भोराट का पठार कहाँ से कहाँ फैला हुआ है? उदयपुर के कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य का जो पठारी भाग है ना दोस्तों, उसको भोराट का पठार कहा गया है। ठीक है, भोराट का पठार कहाँ से कहाँ है? उदयपुर के कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य, कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य जो पठारी भाग है वो भोराट का पठार है। भोराट के पठार की जो ऊंचाई है वो तीसरे नंबर पर है। ठीक है, नेक्स्ट है लासड़िया का पठार। नेक्स्ट कौन सा है? लासड़िया का पठार। इसमें क्या होता है देखो, उदयपुर में जय संबंध के आगे कटा फटा भाग जो है वो लासड़िया का पठार कहलाता है। उदयपुर में जय संबंध झील के आगे से जो कटा फटा भाग है उसको लासड़िया का पठार कहते हैं। कहाँ पे है? उदयपुर में जय संबंध से आगे, जय संबंध जो झील है उदयपुर के अंदर, उससे आगे का भाग जो कटा फटा है उसको लासड़िया का पठार कहते हैं। उसको क्या कहते हैं फ्रेंड? लासड़िया का पठार कहते हैं। नेक्स्ट है गिरवा। गिरवा क्या है? उदयपुर के चारों ओर पहाड़ियां होने के कारण उदयपुर की आकृति तस्तरी नुमा है, इसलिए स्थानीय भाषा में इसको गिरवा कहते हैं। क्या कहते हैं? गिरवा। गिरवा क्या है? उदयपुर क्या है दोस्तों, चारों तरफ जो है पहाड़ियों से घिरा हुआ है। ठीक है, उदयपुर सिटी जो है वो चारों तरफ आपको पहाड़ियों से घिरी हुई मिलेगी और यह पहाड़ियों से घिरे हुए होने के कारण, पहाड़ियों से घिरे हुए होने के कारण ये जो है तस्तरी नुमा आकृति दिखती है इसकी। इसकी आकृति कैसी है? तस्तरी नुमा, प्लेट जो होती है ना, प्लेट, उसकी जैसी आकृति इसकी दिखती है। ठीक है, इसलिए क्या है, स्थानीय भाषा में इसको तस्तरी कहा गया है। स्थानीय भाषा में क्या कहा गया है फ्रेंड? तस्तरी कहा गया है। तस्तरी नुमा है इसलिए इसको स्थानीय भाषा में गिरवा कहा गया है। क्या कहा गया है? गिरवा कहा गया है। ठीक है, क्लियर है अब आपको दोस्तों, लास्ट गिरवा क्यों कहा गया है? क्योंकि जो उदयपुर है आपका वो चारों ओर से पहाड़ियों से घिरा हुआ है। ठीक है, अब हम एक बार इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं जिससे हमें ये चीजें याद हो जाएं। हमने अभी क्या पढ़ा है, इंपॉर्टेंट फैक्ट के अंदर हमने अभी ये पढ़ा है कि जो गुजरात से जो सर्वाधिक सीमा लगती है ना फ्रेंड, वो किसकी लगती है? वो लगती है उदयपुर की। गुजरात से सर्वाधिक सीमा किसकी लगती है? उदयपुर की लगती है। सर्वाधिक अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला संभाग कौन सा है फ्रेंड? तो आप बोलोगे उदयपुर है।
सर्वाधिक अंतर्राज्यीय बन, सीमा बनाने वाला संभाग उदयपुर है। राजस्थान की सबसे बड़ी रियासत कौन सी है? सबसे प्राचीन रियासत तो वो है मेवाड़, ठीक है। सभ्यताएं कौन कौन सी हुई है? आहड़, बालाथल, धोली मगरा, इस्बाल और झाड़ोल, ये सभ्यताएं हुई हैं। अब हम इसकी भौगोलिक नाम के बारे में बात करते हैं फ्रेंड, तो वो कौन सा है? पहला है भोराट का पठार। उदयपुर के कुंभलगढ़ व गोगुंदा के जो मध्य पठारी भाग है वो भोराट का पठार है। भोराट के पठार की जो ऊंचाई है वो तीसरे नंबर पर है, ठीक है। फिर आता है लासड़िया का पठार। उदयपुर में जयसमंद झील से आगे का जो भाग कटा फटा है उसको लासड़िया पठार कहलाता है। गिरवा, उदयपुर क्या है? चारों तरफ देखो ये ऐसा है, चारों तरफ क्या है? पहाड़ियों से घिरा हुआ है, ठीक है। पहाड़ियों से घिरा होने के कारण उदयपुर की जो आकृति है वो तस्तरी नुमा हो चुकी है, इसलिए इस इसलिए जो स्थानीय भाषा में जो उदयपुर है उसको गिरवा कहते हैं। क्या कहते हैं? गिरवा कहते हैं। नेक्स्ट, देश हरो। उदयपुर में जरगा व रागा पहाड़ियों के बीच का क्षेत्र सदा हरा भरा होने के कारण देश हरो कहलाता है। हरो, हरो का मतलब क्या है? हरा भरा होना। हरो का मतलब क्या होता है फ्रेंड? हरा भरा होना। और उदयपुर में क्या हुआ है? जरगा और रागा की पहाड़ियों के बीच का जो क्षेत्र है वो सदैव ही हरा भरा रहा है। कौन सा? जरगा और रागा पहाड़ियों के बीच का क्षेत्र, ठीक है। उदयपुर में जरगा और रागा जो पहाड़ी है इन दोनों के जो बीच का क्षेत्र है फ्रेंड वो हमेशा हरा भरा रहा है, इसलिए ये देश क्या है? हमेशा हरा भरा है, इसलिए इसको क्या कहा गया है? देश हरो कहा गया है। मगरा, उदयपुर का उत्तरी पश्चिमी पर्वतीय भाग, उत्तरी पश्चिमी पर्वतीय भाग जो है वो मगरा कहलाता है। उदयपुर का उत्तरी पश्चिमी जो पर्वतीय भाग है वो क्या कहलाता है? मगरा कहलाता है, ठीक है, उसको मगरा कहते हैं। प्राचीन नाम क्या है उदयपुर के? सीवी, मेदपाट, प्रागवाट। प्रयागवाट क्या है? सीवी, मेदवाट और प्रयागवाट जो है ये उदयपुर के उपनाम है, प्राचीन नाम है, ठीक है। देश हरो हो गया, मगरा हो गया, प्राचीन नाम हो गया। अब हम जो स्टार्ट कर रहे हैं फ्रेंड, अब एक बार हम इसको देख लेते हैं दोबारा से, जो भौगोलिक नाम थे। बोराट का पठार था, ठीक है, उदयपुर के कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य का पठारी भाग। उसके बाद लासड़िया कहाँ है? उदयपुर में जयसमंद झील के आगे जो कटा फटा भाग है लासड़िया। गिरवा क्यों कहा गया है? क्योंकि उदयपुर जो चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ है और पहाड़ियों से घिरा हुआ होने के कारण इसकी आकृति तस्तरी नुमा लगती है और स्थानीय भाषा में गिरवा कहते हैं। देश है हरो मतलब उदयपुर में जरगा और रागा की पहाड़ियों के बीच का जो क्षेत्र है वो सदैव ही हरा भरा रहता है, इसलिए इसको देश हरो कहते हैं। मगरा क्या है? उदयपुर का उत्तरी पश्चिमी पर्वतीय भाग मगरा कहलाता है। प्राचीन नाम क्या है? सीवी, मेदपाट, मेद, मेदवाट और प्रयागवट, प्रयागवाट, ठीक है।
अब हम उदयपुर जिले के प्रमुख मंदिर, प्रमुख मंदिरों के बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। देखो तो आप देख रहे हो फ्रेंड, मैं आपको जो एक सिटी है उसका एंड टू एंड नॉलेज देने की कोशिश कर रहा हूं। पहले हमने इसके भौगोलिक नाम, अन्य नाम और के बारे में पढ़ लिया। अब हम जो है उदयपुर के प्रमुख जो मंदिर हैं फ्रेंड, उन सब के ऊपर हम डिस्कस करेंगे। तो इसमें पहला मंदिर निकल के आता है जगत अंबिका का मंदिर। जगत अंबिका का मंदिर, जगत अंबिका का जो मंदिर है दोस्तों वो जगत ग्राम उदयपुर में है। वो है जगत ग्राम उदयपुर। जगत नाम है तो उसी जगह का नाम भी हो जाएगा जगत ग्राम उदयपुर के अंदर। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड। जगत अंबिका का मंदिर जगत ग्राम उदयपुर में है। इसको मेवाड़ का खजुराहो भी कहते हैं। शैली कौन सी? प्रतिहार कालीन शैली और महामारू शैली। प्रतिहार कालीन शैली और महामारू शैली के अंदर यह मंदिर बना हुआ है। महामारू शैली के अंदर यह मंदिर बना हुआ है। कौन सा? जगत अंबिका का मंदिर। यहाँ पे हमें मूर्तियां मिली है, कौन कौन सी? देवपाल की, यक्ष की और किन्नरों की हमें मूर्तियां मिली है, इसलिए इसको मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। जगत अंबिका का जगत अंबिका का जो मंदिर है वो जगत ग्राम में है। दूसरी चीज इंपॉर्टेंट ये है कि इसको मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। अब इसको मेवाड़ का खजुराहो क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पे हमें देवपाल की, यक्ष की और किन्नरों की मूर्ति मिली है। इस कारण से उदयपुर जिले, उदयपुर का जो जगत अंबिका मंदिर है उसको मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। ठीक है, यहाँ पे नृत्य गणपति की प्रतिमा भी मिली है। ठीक है, उदयपुर के अंदर हमें नृत्य गणपति की प्रतिमा भी मिली है। तो क्लियर हो गया दोस्तों, उदयपुर जिले का प्रमुख मंदिर में अगर हम बात कर रहे हैं, पहले जगत अंबिका मंदिर जगत ग्राम के अंदर है, यह मेवाड़ का खजुराहो कहलाता है। ये जो मंदिर है वो महामारू शैली के अंदर निर्मित है। मूर्तियां हमें यहाँ पे देवपाल, यक्ष की और किन्नरों की मूर्तियां मिली है और नगन गणपति की प्रतिमा भी है, नृत्य करते हुए गणपति की प्रतिमा भी है। नृत्य गणपति, नृत्य गणेश का मंदिर कहाँ पे है? अलवर में है। लेकिन नृत्य गणपति की प्रतिमा की बात करें तो वो हमें आपको जगत अंबिका मंदिर जगत ग्राम उदयपुर में मिलेगा। नेक्स्ट, अंबिका माता का मंदिर। देखो ये था जगत अंबिका मंदिर, अब है अंबिका माता का मंदिर। अंबिका माता का मंदिर उदयपुर में है। इसका निर्माण जो है महाराणा राज सिंह ने कराया है। ठीक है, नाम से कंफ्यूज मत होना फ्रेंड, वो था जगत अंबिका मंदिर और ये है अंबिका माता का मंदिर। अंबिका माता का मंदिर उदयपुर में है और इसका जो निर्माण है वो महाराणा राज सिंह ने कराया। किसने कराया फ्रेंड? महाराणा राज सिंह ने।
अब हम बात करते हैं जगदीश मंदिर। अब देखो जो जगदीश मंदिर है ये बहुत इंपॉर्टेंट मंदिर है उदयपुर का, इसको आप ध्यान से सुनना। जगदीश मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, इसके जो अन्य नाम है कौन कौन से हैं, इसको आप जगदीश मंदिर बोल सकते हो, जगन्नाथ मंदिर बोल सकते हो, पचास खंभों का मंदिर बोल सकते हो, पचास खंभों पे बना हुआ इसलिए पचास खंभों का मंदिर बोल सकते हो, सपनों में बना मंदिर बोल सकते हो और सौपर्ण संस्कृति का मंदिर कह सकते हो। ठीक है, तो ये बहुत सारे नाम है। जगदीश मंदिर क्यों है? क्योंकि ये मंदिर जो है वो भगवान विष्णु को समर्पित है। किसको? भगवान विष्णु को समर्पित होने के कारण इस मंदिर का नाम जगदीश मंदिर पड़ा। जगन्नाथ मंदिर क्यों है? क्योंकि इस मंदिर में आपको जगन्नाथ राय प्रशस्ति मिली है, इसलिए इस मंदिर को जगन्नाथ मंदिर कहा जाने लगा। जगन्नाथ मंदिर क्यों है? क्योंकि यहाँ पे आपको जगन्नाथ राय प्रशस्ति मिली है। पचास खंभों पर यह मंदिर बना हुआ है, इसलिए इसको पचास खंभों वाला मंदिर कहते हैं। सौपर्ण संस्कृति का मंदिर इसलिए है या सपनों बना मंदिर इसलिए है क्योंकि इस मंदिर का जो निर्माण है वो जगत महाराणा जगत सिंह फर्स्ट ने कराया है। ठीक है, और जगत सिंह फर्स्ट ने कराया और जगत सिंह फर्स्ट के सपनों में जो भगवान विष्णु आते थे, इसलिए यह मंदिर जो है सपनों में बना मंदिर या सौपर्ण संस्कृति का मंदिर कहलाया। ठीक है, अब इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर बात करते हैं हम, क्या क्या है इसमें। देखो, पहला है कि ये जो मंदिर है वो विष्णु भगवान को समर्पित है। जगदीश चौक उदयपुर के अंदर है। ठीक है, इसमें एक प्रशस्ति लगी हुई है, उस प्रशस्ति को जगन्नाथ राय प्रशस्ति कहते हैं। क्या कहते हैं? जगन्नाथ राय प्रशस्ति कहते हैं। और इस जगन्नाथ राय प्रशस्ति को किसने बनवाया? जगत राय फर्स्ट ने बनाया है। ठीक है, ये और इस प्रशस्ति संस्कृत में लिखी हुई है और किसने लिखी है? कृष्णा भट्ट ने लिखी है। किसने लिखी है फ्रेंड? कृष्णा भट्ट ने लिखी है। इस मंदिर का वास्तुकार कौन है? तो आप बोलोगे अर्जुन भा, भा, भाना और मुकुंद। अर्जुन भाना मुकुंद जो है वो जगदीश मंदिर के वास्तुकार हैं। और सोलह सौ सत्तानवे सेवेंटी नाइन, सिक्सटीन सेवेंटी नाइन के अंदर औरंगजेब ने इस मंदिर को खंडित कर दिया था। ठीक है, औरंगजेब ने यह मंदिर तुड़वा दिया था, खंडित कर दिया था। ठीक है, तो जगदीश मंदिर से रिलेटेड इतनी ही चीजें आपको याद रखनी है दोस्तों। मैंने बहुत शॉर्ट्स के अंदर और बहुत इंपॉर्टेंट जो चीजें थी ना वो मैंने यहाँ पे आपको लिख दी है। अगर आपसे पूछा जाए जगदीश मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, पचास खंभों का मंदिर, सौपर्ण संस्कृति का मंदिर, सपनों में बना सब मंदिर, ये सब एक ही मंदिरों के नाम है। और ये जो मंदिर है वो भगवान विष्णु को समर्पित है। यहाँ पे जगन्नाथ राय प्रशस्ति लगी हुई है, इसलिए इस मंदिर का नाम जगन्नाथ मंदिर है। पचास खंभों पर बना हुआ है ये मंदिर, इसलिए इसको पचास खंभों का मंदिर कहते हैं। सपने पे बना हुआ मंदिर है, इसलिए इसको सौपर्ण संस्कृति का मंदिर या सपनों में बना मंदिर कहते हैं। ये मंदिर जो है वो जगदीश चौक उदयपुर में है, भगवान विष्णु को समर्पित है। प्रशस्ति जगन्नाथ राय प्रशस्ति है। इस जगन्नाथ प्रशस्ति राय प्रशस्ति का जो लिखा है वो लिख, लेखक कौन है? वो कृष्ण भट्ट है। और ये किस भाषा में लिखा गया है? संस्कृत भाषा में लिखा गया है।
और इस पूरे मंदिर का वास्तुकार कौन है? अर्जुन भाना मुकुंद जो है वो जगदीश मंदिर का वास्तुकार है। और सोलह सौ सत्तानवे सेवेंटी नाइन के अंदर औरंगजेब ने इस मंदिर को खंडित करा दिया था। ठीक है, क्लियर दोस्तों। नेक्स्ट, धाई मंदिर या नोजूबाई, नोजूबाई का मंदिर, धाई मंदिर या नोजूबाई का मंदिर, इसका निर्माण भी जगत सिंह फर्स्ट ने कराया था। इसका निर्माण किसने कराया है? जगत सिंह फर्स्ट ने कराया है। और ये जगदीश मंदिर के पास में ही है। यह भी आपने पढ़ा, जगदीश मंदिर, जगन्नाथ प्रशस्ति, जगन्नाथ मंदिर जो पढ़ा है अभी हमने, उसके पास में ही ये मंदिर बना हुआ है। कौन सा मंदिर? धाई मंदिर। इसको धाई मंदिर या नोजू मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। धाई मंदिर या नोजूबाई का मंदिर भी कह सकते हैं। और ये धाई मंदिर या नोजूबाई का मंदिर क्यों बनाया गया? क्योंकि ये इनकी दाई माँ थी। किसकी? जगत सिंह फर्स्ट की। तो इन्होंने अपनी धाई माँ के लिए धाई मंदिर या नोजूबाई का मंदिर बनवाया। और कहाँ बनाया? जगदीश मंदिर के पास में बनाया। ठीक है दोस्तों, अब हम चलते हैं आगे। आहड़ के जैन मंदिरों का समूह। आहड़ में क्या है? जैन मंदिरों के समूह है, उनके बारे में पढ़ते हैं। ठीक है, खंडित अवस्था में है। अभी ये जो मंदिर है फ्रेंड वो कैसे है? खंडित अवस्था में है। ये बारहवीं सदी में निर्मित हुए थे। जैन आचार्य जगचंद ने बारह वर्षों तक यहाँ पे तप किया था। कहाँ पे? आहड़ के जैन मंदिरों में। मेवाड़ के रावल जेत सिंह, रावल जेत्र सिंह ने इन्हें तपा की उपाधि दी थी। किसको? आचार्य जगचंद को। ठीक है, देखो आहड़ के जैन मंदिरों के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ये मंदिर जो है अभी खंडित अवस्था में आपको मिलेंगे। ठीक है, आहड़ के जो जैन मंदिर है फ्रेंड वो अभी आपको खंडित अवस्था में मिलेंगे। ये बारहवीं सदी पे निर्माण हो गया था इनका। आ, जैन आचार्य जगचंद जो थे उन्होंने यहाँ पे बारह वर्ष तक तप किया था। उनको यहाँ पे तप करते हुए देखकर मेवाड़ के रावल जेत्र सिंह जो थे, मेवाड़ के रावल जेत्र सिंह ने उन्हें तपा की उपाधि दी थी। किसकी उपाधि? तपा की उपाधि दी थी। ठीक है, फिर देखो एक इंपॉर्टेंट चीज और निकल के आती है यहाँ पे। अमर सिंह फर्स्ट ने ये इसी स्थान पर संन्यास लिया था। किसने? अमर सिंह जो फर्स्ट है, महाराणा अमर सिंह फर्स्ट, उन्होंने यहाँ पे संन्यास लिया था। और मेवाड़ के जो सिसोदिया वंश का ये क्या कहलाता है? शमशान स्थल कहलाता है। अमर सिंह फर्स्ट ने सबसे पहले यहाँ पे संन्यास लिया और उसके बाद जो मेवाड़ के सिसोदिया वंश थे उनका ये क्या कहलाता है? शमशान स्थल कहलाता है। जो महासत्या है, इस इस शमशान स्थल कहलाता है, इसको क्या कह, कहते हैं? इसको महासत्या कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो जैन आहड़ मंदिर, जैन आके आहड़ के जो जैन मंदिरों का समूह है उसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। यहाँ पे ये मंदिर अभी क्या है, खंडित अवस्था में है। बारहवीं सदी में इनका निर्माण हुआ था। यहाँ पे जैन आचार्य जगचंद ने बारह वर्ष तक तपस्या की थी। ठीक है, बारह वर्ष तक तप की थी या तपस्या की थी। मेवाड़ के जो रावल जेत सिंह थे उन्होंने जो है जैन आचार्य जगचंद को तपा कहा था, तपा की उपाधि दी थी। उसके बाद बात करते हैं अमर सिंह फर्स्ट। अमर सिंह फर्स्ट ने यहाँ पे सबसे पहले संन्यास लिया था, ठीक है, और संन्यास लिया उसके बाद क्या हुआ, मेवाड़ के जो सिसोदिया वंश थे, मेवाड़ के सिसोदिया वंश है, उनका जो शमशान स्थल है वो यही बन गया। आहाड़ के जो जैन मंदिरों का समूह है वहीं पे जो मेवाड़ के सिसोदिया वंश का जो है शमशान शमशान स्थल बन गया और उसको क्या कहने लगे, महासत्या कहलाता है वो। क्या कहलाता है, महासत्या। ठीक है दोस्तों, लेकिन एक चीज मैं आपको और बताना चाहूंगा, अगर आपसे पूछा जाए कि महासत्यों का टीला कहाँ पे है तो आप बताओगे बागोड़ भीलवाड़ा के अंदर। महासत्या कहाँ पे है तो आप क्या बोलोगे, उदयपुर के अंदर है। लेकिन अगर आपको बोला जाए कि महासत्यों का टीला कहाँ पे है तो आप बोलोगे बागोड़ भीलवाड़ा के अंदर है। ठीक है, यहाँ पे भी एक सभ्यता थी, उस सभ्यता में ही हमें मिला है महासतियों का टीला। अब हम बात करते हैं एक लिंगनाथ जी का मंदिर। तो फ्रेंड एक लिंगनाथ जी का मंदिर कहाँ पे है तो आप बोलोगे कैलाशपुरी गांव उदयपुर में है। कहाँ पे है, कैलाशपुरी गांव उदयपुर में है। इसका निर्माण किसने किया, निर्माण बप्पा रावल व काल भोज ने किया। निर्माण किसने किया, बप्पा रावल व काल भोज ने किया। इसका पूर्ण निर्माण किसने किया, महाराणा रायमल ने किया। किसने किया इसका पूर्ण निर्माण, महाराणा रायमल ने। लकुलिस पाशुपात संप्रदाय का यह मंदिर है। चतुर्मुखी शिवलिंग है यहाँ पे। क्या है यहाँ पे, चतुर्मुखी शिवलिंग है। लकुलिस पाशुपात्य संप्रदाय का मंदिर है। ठीक है, कौन सा मंदिर की हम बात कर रहे हैं, एक लिंगनाथ जी का मंदिर। कहाँ पे है ये, कैलाशपुरी गांव उदयपुर में है। निर्माण किसने किया है, बप्पा रावल या काल भोज ने इसका निर्माण किया है। कौन से मंदिर का, एक लिंगनाथ जी का मंदिर जो कि कैलाशपुरी गांव उदयपुर में है। पुनर्निर्माण किसने किया, महाराणा रायमल। महाराणा रायमल ने जो एक लिंगनाथ जी का मंदिर है इसका पूर्ण निर्माण कराया। ये मंदिर जो है फ्रेंड वो लकुलिस पाशुपात्य पाशुपात संप्रदाय का मंदिर है। लकुलिस पाशुपात संप्रदाय का जो मंदिर होते हैं उसमें चतुर्मुखी शिवलिंग बने हुए होते हैं। कैसे बने हुए होते हैं, उसमें चार काले पत्थर, काले रंग की पत्थर की चतुर्मुखी शिवलिंग बना हुआ होता है। ठीक है, अब देखो राजस्थान में भगवान शिव का सबसे बड़ा मंदिर है ये। राजस्थान में जो ये एकलिंगनाथ जी का मंदिर है ये भगवान शिव का बहुत बड़ा मंदिर है। मेवाड़ के महाराणा एकलिंगनाथ जी के दीवान कहलाते थे। मतलब शासन तो कर रहे हैं एकलिंगनाथ जी और हम उनके क्या हैं, दीवान हैं, हम उनके कहने पे काम कर रहे हैं। ठीक है, तो मेवाड़ के जो महाराणा हैं वो एकलिंगनाथ जी के दीवान कहलाते हैं। मेला कब लगता है, महाशिवरात्रि को, फाल्गुन कृष्ण त्रयोदशी में। ठीक है, इनका मेला कब लगता है, फाल्गुन महाशिवरात्रि में। और महाशिवरात्रि कब होती है, फाल्गुन कृष्ण त्रयोदशी को। ठीक है फ्रेंड, अभी आपको याद हो गया होगा, हमने अभी पढ़ा है।
जैन आहड़ के जैन मंदिरों का समूह। यहाँ पे सबसे पहले अमर सिंह फर्स्ट की समाधि संन्यास लिया था, उसके बाद इसको मेवाड़ का, मेवाड़ के सिसोदिया वंश का संन्यास शमशान स्थल कहलाया और यहाँ इस स्थान को महासत्या कहा गया, ठीक है। अब हमने पढ़ा एकलिंग नाथ जी का मंदिर। एकलिंग नाथ जी का जो मंदिर है वो कैलाशपुरी गांव उदयपुर के अंदर है। इसका निर्माण बप्पा रावल या काल भोज ने कराया है। पूर्ण निर्माण महाराणा रायमल ने कराया है। लकुलिस पाशुपात संप्रदाय का मंदिर है। लकुलिस पाशुपात संप्रदाय में क्या होता है, चतुर्मुखी शिवलिंग होती है, काले पत्थर की चतुर्मुखी शिवलिंग है। राजस्थान में भगवान शिव का जो मंदिर की अगर बात की जाए फ्रेंड, तो ये बहुत बड़ा भगवान शिव का मंदिर है। मेवाड़ के महाराणा एकलिंगनाथ जी के अपने अपने को दीवान समझते थे, एकलिंगनाथ जी के दीवान कहलाते हैं। और मेला जो है वो महाशिवरात्रि में फाल्गुन कृष्ण त्रयोदशी में इसका मेला लगता है। अब देखो हम बात कर रहे हैं ऋषभ देव मंदिर, केसरिया नाथ मंदिर और काला बाबूजी, काला बाबूजी का मंदिर। देखो एक ही मंदिर के तीन नाम है, ऋषभ देव जी का मंदिर, केसरिया नाथ जी का मंदिर या काला बाबूजी का मंदिर। अब देखो ऋषभ देव जी का मंदिर, काला बाबूजी का मंदिर और केसरिया नाथ मंदिर ये है कहाँ पे? तो ये है धुलेव गांव उदयपुर में। कहाँ पे है दोस्तों? ये है धुलेव गांव उदयपुर में कोयल नदी के किनारे है। कहाँ पे है ये ऋषभ देव मंदिर? धुलेव गांव उदयपुर में कोयल नदी के किनारे है। ये जो मंदिर है वो भगवान आदिनाथ जी को समर्पित है। आदिनाथ यार जो ऋषभ देव है इनको ये मंदिर समर्पित है। कौन सा? ऋषभ देव मंदिर। मूर्ति पर केसर का लेप चढ़ाया जाता है। यहाँ की जो मूर्ति है इस पर केसर का सबसे ज्यादा जो लेप चढ़ाया जाता है, इसलिए ही इस मंदिर का नाम केसरिया नाथ पड़ा। भील जनजाति के जो लोग हैं वो काला बाबूजी के रूप में इनको पूछते हैं। किस रूप में? काला बाबूजी के रूप में पूछते हैं। देखो अब जो ये है ऋषभ देव जी का नाम क्यों पड़ा, ऋषभ देव मंदिर क्यों कहलाया? क्योंकि ये मंदिर जो है ऋषभ देव या आदिनाथ को समर्पित है, पहली चीज। दूसरी चीज, केसरिया नाथ क्यों नाम पड़ा? क्योंकि इनकी मूर्ति पर बहुत ज्यादा जो है वो केसर चढ़ाई जाती है, ठीक है। बहुत ज्यादा केसर चढ़ाई जाने के कारण इस मंदिर का नाम केसरिया नाथ, केसरिया नाथ जी पड़ा, ठीक है। काला बाबूजी क्यों पड़ा? जो भील जनजाति के लोग हैं वो इनको काला बाबूजी के रूप में पूछते हैं, इसलिए इस मंदिर का नाम काला बाबूजी भी पड़ा। अब यहाँ पे दो चीजें होती है, एक तो होता है मेला और दूसरा होता है रथ यात्रा। मेला कब लगता है? चैत्र कृष्ण अष्टमी से लेकर नवमी तक, दो दिन होता है मेला। कब? चैत्र महीने में, चैत्र कृष्ण अष्टमी और नवमी के दिन, ठीक है। अब रथ यात्रा की बात करें तो रथ यात्रा जो है आश्विन कृष्ण प्रतिपदा व द्वितीया को, आश्विन जो कृष्ण प्रतिपदा है, आश्विन, आश्विन महीने के अंदर आश्विन कृष्ण प्रतिपदा मतलब एकम और दूज द्वितीया के दिन, एकम और द्वितीया के दिन यहाँ पे रथ यात्रा होती है।
सास बहू का मंदिर, सहस्त्र बाहु का मंदिर था इसका नाम, इसको नाम अपभ्रंश होकर सास बहू का मंदिर पड़ा। ठीक है, पहले क्या नाम था इसका? सहस्त्र बाहु का मंदिर। ये मंदिर है कहाँ पे? नागदा उदयपुर में है। कहाँ पे है फ्रेंड ये मंदिर? नागदा उदयपुर में है। ठीक है, यहाँ पे दो मंदिर बने हुए हैं, एक तो है बड़ा मंदिर और एक है छोटा मंदिर। बड़ा मंदिर जो है जिसका निर्माण सास ने कराया है और छोटा मंदिर जो है जिसका निर्माण बहू द्वारा कराया गया है। और जो छोटा मंदिर है जो बहू द्वारा निर्माण कराया गया है उस मंदिर को आप शेषनाग का मंदिर भी कह सकते हो। ठीक है, उस मंदिर को आप शेषनाग का मंदिर भी कह सकते हो। दूसरी बात है, इसका जो निर्माण है वो किसने किया है? काल भोज व बप्पा रावल ने कराया है। इसका निर्माण जो है काल भोज व बप्पा रावल ने इसका निर्माण कराया है। भगवान विष्णु को ये समर्पित है। जो ये सहस बहु या सहस्त्र बाहु का जो मंदिर है वो भगवान विष्णु को ये समर्पित है। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो गया। अब एक बार हम इसका क्विक रिव्यू करते हैं। देखो, सास बहू का मंदिर या सहस्त्र बाहु का मंदिर कहाँ पे है? तो ये मंदिर है नागदा उदयपुर में। यहाँ दो मंदिर है, एक है बड़ा मंदिर और एक है छोटा मंदिर। जो बड़ा मंदिर है उसका निर्माण सास के द्वारा किया गया है। जो छोटा मंदिर है उसको बहू मंदिर या बहू द्वारा उसका निर्माण कराया गया है। जो छोटा मंदिर है बहू द्वारा निर्माण किया गया मंदिर है उसको शेषनाग का मंदिर भी कहा जाता है। और ये जो मंदिर है फ्रेंड, ये जो है भगवान विष्णु को समर्पित है। ठीक है, नेक्स्ट चीज देखो याद रखने की ये है, इसमें दीवारों व छतों पर महाभारत व रामायण के चित्र अंकित है। तो आपको ये पूछा जा सकता है ऐसा कौन सा मंदिर है जहां पर महाभारत और रामायण के चित्र अंकित है फ्रेंड? तो आप बोलोगे सास बहू या सहस्त्र बाहु का मंदिर जो कि उदयपुर सिटी के अंदर है। और ये शैली कौन सी है? महामारू शैली के अंदर बना हुआ मंदिर है। किन सी, कौन सी शैली? महामारू शैली के अंदर बना हुआ है ये मंदिर। ठीक है फ्रेंड, क्लियर हो गया। अब आपको ये मंदिर वाला चैप्टर, मंदिर जो इसके हम मंदिरों के बारे में बात कर रहे थे, तो इसमें अगर हम मंदिर की बात बात करें तो हमने अभी एकलिंगनाथ जी का मंदिर देखा, कैलाशपुरी गांव के अंदर है। फिर हमने देखा ऋषभ देव का मंदिर, केसरीनाथ का मंदिर और काला बाबू जी का मंदिर जो कि धुलेव गांव उदयपुर के अंदर है, कोयल नदी किनारे है, भगवान आदिनाथ ऋषभ देव को समर्पित है। ठीक है, और मूर्ति पर केसर चढ़ाई जाती है। भील जनजाति जो है वो काला बाबू जी के रूप में पूजते हैं। सास बहू का मंदिर नागदा उदयपुर के अंदर है, भगवान विष्णु को समर्पित है। ये इनकी दीवारों और छतों पर रामायण और महाभारत के चित्र चित्रित है। प्रतीक पर जो है महामारू शैली का ये मंदिर बना हुआ है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट गोसन बावजी। कौन है? गोसन बावजी का मंदिर जो है कातनवाड़ा गांव उदयपुर में। कहाँ पे है फ्रेंड? कातनवाड़ा गांव उदयपुर में। कौन सा?
गोसन बाबूजी का जो मंदिर है वो कालापुर, कातनपुरा गांव, कातनवाड़ा गांव उदयपुर। कहाँ पे है? कातनवाड़ा गांव उदयपुर में है। यहाँ पर पत्थर के बैल चढ़ाए जाते हैं, ठीक है। ये चीज एक इंपॉर्टेंट है और नई निकल कर आती है। जो गोसान, गोसन बाबूजी का मंदिर है कातनवाड़ा गांव उदयपुर में है। यहाँ पर पत्थर के बैल चढ़ाए जाते हैं। किसके? पत्थर के बैल चढ़ाए जाते हैं। माना जाता है कि अगर कोई किसी किसान की बैल घूम जाती है तो उसको यहाँ पे आके जो है एक पत्थर की बैल चढ़ाई जाती है। अगर पत्थर की बैल चढ़ाने से जो है वो कृष्ण, ये भगवान जो है वो प्रसन्न हो जाते हैं और उनको जो उनके बैल है वापस मिलने की संभावना रहती है। तो गोसन बाबू जी का जो मंदिर है वो कहाँ पे है? कातनवाड़ा गांव उदयपुर के अंदर है। पत्थर की बैल चढ़ाए जाते हैं, ठीक है। अब आगे देखो मच्छिंद्रनाथ, मच्छिंद्रनाथ मंदिर। मच्छिंद्रनाथ मंदिर कहाँ पे है फ्रेंड? उदयपुर के अंदर है। उदयपुर के अंदर है और भगवान विष्णु का समर्पित जो मंदिर है, भगवान कृष्ण को समर्पित मंदिर है। कौन सा? मच्छिंद्रनाथ मंदिर। तो मच्छिंद्रनाथ मंदिर कहाँ पे है फ्रेंड? उदयपुर में है। भगवान कृष्ण का मंदिर है ये। अन्य नाम क्या है? सांझियों के लिए प्रसिद्ध होने के कारण सांझी मंदिर भी कहा जाता है, ठीक है। ये पिछवाइयों के लिए प्रसिद्ध कौन सा मंदिर है? जो है राजसमंद के अंदर मंदिर है, कृष्ण का मंदिर, उसको मंदिर कहते हैं। लेकिन जो सा, सांझियों के लिए प्रसिद्ध मंदिर है वो कौन सा है? मच्छिंद्रनाथ मंदिर। अगर सांझी की बात की जाए तो सांझियों के लिए जो प्रसिद्ध मंदिर है वो है मच्छिंद्रनाथ का मंदिर, जो कि उदयपुर के अंदर है, ठीक है। और भगवान कृष्ण का मंदिर है। ये क्या है? भगवान कृष्ण का को समर्पित है, भगवान कृष्ण का मंदिर है। अन्य नाम क्या है? सांझियों के लिए प्रसिद्ध है ये, ठीक है। सांझी मंदिर भी कहते हैं। अब नेक्स्ट है बोहरा गणेश मंदिर। बोहरा गणेश मंदिर कहाँ पे है? उदयपुर में है। निर्माण किसने किया है? महाराणा राय सिंह ने, महाराणा राज सिंह ने। जो निर्माण है वो महाराणा राज सिंह ने किया है, ठीक है। जावर के विष्णु मंदिर, अब हम पढ़ रहे हैं जावर के विष्णु मंदिर। जावर के विष्णु मंदिर कहाँ पे है फ्रेंड? जावर के अंदर है। और जावर कहाँ पे है? उदयपुर में है। जावर के विष्णु मंदिर कहाँ पे है? जावर में है। और जावर कहाँ पे है? उदयपुर में है। यहाँ पे हमें जावर की प्रशस्ति है, ठीक है। इस प्रशस्ति में रमाबाई को वागीश्वरी की उपाधि दी गई है। जावर के विष्णु मंदिर में हमें एक प्रशस्ति मिली है। उस मंद, उस उसमें क्या कहा गया है? रमाबाई को। रमाबाई कौन थी? महाराणा कुंभा की पुत्री थी। उन महाराणा कुंभा की पुत्री रमाबाई, रमाबाई को क्या कहा गया है? वागीश्वरी कहा गया है। वागीश्वरी का मतलब होता है वीणा को हाथ में लेकर बजाना। तो जो है सरस्वती भगवान जो है वीणा अपने हाथ में रखती है। तो वैसे ही ये उल्लेख किया गया है, जो उल्लेख किया गया है, ठीक है, कि बागेश्वरी किसे कहते हैं? बागेश्वरी किसे कहा गया है? रमाबाई को कहा गया है। रमाबाई कौन है? महाराणा कुंभा की पुत्री है, ठीक है। और ये जो मंदिर है जावर का विष्णु मंदिर, विष्णु भगवान को समर्पित है, नाम से क्लियर है। और वास्तुकार कौन थे इसके? वास्तुकार थे ईश्वर। कौन है इसके वास्तुकार? ईश्वर। और निर्माण जो है वो रमाबाई ने करवाया था। जो इसका निर्माण वो किसने कराया है? रमाबाई ने कराया है, ठीक है फ्रेंड। तो ये मंदिरों का जो चैप्टर था वो कंप्लीट हो गया है दोस्तों। मंदिर हमने सारे क्लियर कर लिए हैं। एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं जिससे हमें याद हो जाए और चीज़ें क्लियर हो जाए, ठीक है। पहले अगर हमने मंदिरों में पढ़ना जब चालू किया तब हमने सबसे पहले पढ़ा जगत अंबिका का मंदिर। जगत अंबिका का मंदिर कहाँ पे है? जगत ग्राम उदयपुर में है। जगत अंबिका मंदिर जगत ग्राम उदयपुर में है। इसको मेवाड़ का खजुराहो कहा जाता है। यहाँ पे हमें मूर्तियां जो मिली है वो देवपाल, यक्ष और किन्नरों की मूर्तियां मिली है। फिर हम बात करते हैं अंबिका माता का मंदिर। अंबिका माता का मंदिर उदयपुर के अंदर है। इसका निर्माण महाराणा राज सिंह ने कराया है। फिर हम बात करते हैं जगदीश मंदिर, जगन्नाथ मंदिर, पचास खम्भों पे बना मंदिर, और और क्या नाम है, स्वपन संस्कृति का मंदिर और सपनों में बना मंदिर। ये सारे मंदिर के उपनाम हैं। ये मंदिर जो है विष्णु भगवान को समर्पित है। जगदीश चौक उदयपुर के अंदर है ये मंदिर। इसमें एक प्रशस्ति लगी हुई है जो है जगन्नाथ राय प्रशस्ति लगी हुई है। कृष्ण भट्ट ने इसको संस्कृत में लिखवाया है और जगत रात राय जगत राय राय जगत सिंह फर्स्ट ने इस मंदिर का निर्माण कराया है। कृष्ण भट्ट ने इस प्रशस्ति को संस्कृत में लिखा है। कौन सी प्रशस्ति? जगन्नाथ राय प्रशस्ति को, ठीक है। वास्तुकार कौन है? अर्जुन भाना मुकुंद जो है इसके वास्तुकार है। और सेवन सिक्सटीन सेवेंटी नाइन के अंदर औरंगजेब ने इस मंदिर को खंडित करा दिया था। इसके पास में ही एक मंदिर है धा, धाय माता या नोजूबाई का मंदिर। इसका निर्माण भी जगत सिंह फर्स्ट ने कराया है। आहड़ के जैन मंदिर ये जो हमें खंडित अवस्था में मिलते हैं। जैन आचार्य जगतचंद ने यहाँ पे बारह वर्ष तक तप किया था। तब से ये जो रावल जैत्र सिंह है, मेवाड़ के रावल जैत्र सिंह, इन्होंने इसको तपा की उपाधि दी थी। किसको? जगचंद जी को, आचार्य जगचंद जी को तपा की उपाधि दी थी। अमर सिंह फर्स्ट ने जो है यहाँ पे सबसे पहले संन्यास लिया था। तब से ये जो है सिसोदिया वंश का ये शमशान स्थल कहलाता है, ठीक है। मेवाड़ के जो सिसोदिया है उनका शमशान स्थल कहलाता है और इसको महासत्या भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? महासत्या भी कहते हैं। फिर हम बात करते हैं एकलिंगनाथ जी का मंदिर। एकलिंगनाथ जी का जो मंदिर है फ्रेंड वो है कैलाशपुरी गांव उदयपुर के अंदर। यहाँ ये इस मंदिर का निर्माण बप्पा रावल या राजभोज ने, कालभोज ने कराया है। इसका निर्माण, पूर्ण निर्माण जो है महाराणा रायमल ने कराया है। ये जो मंदिर है वो लकुलिस पाशुपात संप्रदाय का मंदिर है। चतुर्मुखी शिवलिंग है। कितने? चतुर्मुखी शिवलिंग है यहाँ पे। राजस्थान में भगवान शिव का ये सबसे बड़ा मंदिर है। मेवाड़ के महाराणा एकलिंगनाथ जी के दीवान कहलाते हैं। मेला महाशिवरात्रि फाल्गुन कृष्ण त्रयोदशी को भरा जाता है। ऋषभदेव मंदिर, केसरीनाथ मंदिर या काला बाबू जी का मंदिर धुलेव गांव उदयपुर कोयल नदी के किनारे स्थित है।
आदिनाथ भगवान को समर्पित है यह मंदिर। मूर्ति पर केसर चढ़ाई जाती है, इसलिए जो मंदिर का नाम केसरिया नाथ पड़ा। और भील जनजाति इन्हें काला बावजी के रूप में पूजते हैं। मेला और रथ यात्रा दो इंपॉर्टेंट है। मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी और नवमी को, रथ यात्रा आश्विन कृष्ण प्रतिपदा से प्रतिपदा व द्वितीया को भरा जाता है। सास बहू का मंदिर या सहस्त्र बाहु का मंदिर जो है उदयपुर, नागदा उदयपुर के अंदर है। दो मंदिर बने हुए हैं, एक बड़ा मंदिर है जो सास का मंदिर कहलाता है, छोटा मंदिर जो है वो बहू का मंदिर कहलाता है। और छोटे मंदिर के अंदर शेषनाग का मंदिर भी है, छोटे मंदिर को शेषनाग का मंदिर भी कहा जाता है। ठीक है, शेषनाग का मंदिर भी कहा जाता है। सास बहू का जो मंदिर है इसका निर्माण जो है काल भोज या बप्पा रावल ने कराया है। और ये जो मंदिर है ये भगवान विष्णु को समर्पित है। और इस मंदिर के दीवारों और छतों पर रामायण और महाभारत के चित्र चित्रित है। महामारू शैली के अंदर ये मंदिर बना हुआ है। गोसन बावजी का मंदिर, गोसन बावजी का जो मंदिर है वो कातनवाड़ा गांव उदयपुर में है। यहाँ पर पत्थरों के पत्थरों के जो बैल चढ़ाने की परंपरा है। किसके? पत्थर के बैल चढ़ाने की परंपरा है। मच्छेंद्र नाथ मंदिर उदयपुर में है, सांझी मंदिर भी कहते हैं। ये सांझियों के लिए प्रसिद्ध है और ये भगवान कृष्ण का मंदिर है। बोहरा गणेश मंदिर कहाँ पे है? उदयपुर में है। निर्माण महाराणा राज सिंह ने कराया है। निर्माण किसने कराया है? महाराणा राज सिंह ने। अब हम बात करते हैं जावड़ के विष्णु मंदिर। जावड़ के जो विष्णु मंदिर वो जावड़ उदयपुर में है। जावड़ की प्रशस्ति लगी हुई है यहाँ पे। इस प्रशस्ति में रमाबाई को बागेश्वरी कहा गया है। क्या कहा गया है? रमाबाई को बागेश्वरी की उपाधि दी गई है। इसका निर्माण जो है रमाबाई ने कराया था। किसने कराया इसका निर्माण? रमाबाई ने कराया है। भगवान विष्णु को यह मंदिर समर्पित है। वास्तुकार कौन है इसके? ईश्वर है। वास्तुकार कौन है? ईश्वर है। जावर का जो प्राचीन विष्णु मंदिर है वो विष्णु भगवान को समर्पित है। जावर की प्रशस्ति लगी हुई है। इस प्रशस्ति में रमाबाई को क्या वागीश्वरी कहा गया है। इस मंदिर का जो निर्माण है वो रमाबाई ने कराया है। रमाबाई कौन है? महाराणा कुंभा की पुत्री है। और ये जो मंदिर है वो विष्णु भगवान को समर्पित है। वास्तुकार कौन है? ईश्वर है। जयसमंद झील, जयसमंद झील जो है फ्रेंड, इसका निर्माण जो है, अब हम जो है झीलों के बारे में पढ़ रहे हैं तो हम झीलों में सबसे पहला आता है जयसमंद झील। जयसमंद जो झील है इसका निर्माण महाराणा जय सिंह ने महाराणा जय सिंह ने कराया है। किसने कराया है? महाराणा जय सिंह ने। इस झील को डेबर झील भी कहते हैं। ठीक है, इस झील को डेबर झील भी कहा जाता है। गोमती नदी के पानी को रोककर जयसमंद झील का निर्माण कराया गया था। ठीक है, जयसमंद झील का निर्माण कैसे कराया गया है? गोमती नदी के पानी को रोककर जयसमंद झील का निर्माण कराया गया है।
और जो जयसमंद झील है उसकी लंबाई चौड़ाई कितनी है? इसकी जो लंबाई है वो है पंद्रह किलोमीटर और जो चौड़ाई है वो है टू पॉइंट फाइव किलोमीटर। चौड़ाई कितनी है? Two point five kilometre. Jaisamand झील का निर्माण जय सिंह ने कराया है। जयसमंद झील का दूसरा नाम है ढेबर झील। गोमती नदी को रोक कर यह झील का निर्माण हुआ है। ठीक है, इस झील की लंबाई है पंद्रह किलोमीटर और चौड़ाई है ढाई किलोमीटर। राजस्थान की सबसे मीठे, राजस्थान में मीठे पानी की कृत्रिम झील है सबसे बड़ी। राजस्थान में सबसे बड़ी कृत्रिम झील, मीठे पानी की कृत्रिम झील कौन सी है? जयसमंद झील है। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं फतेह सागर झील। फतेह सागर झील जो है इसका निर्माण जो है महाराणा जय सिंह ने सोलह सौ अट्ठासी में कराया। कब कराया? महाराणा जय सिंह ने सोलह सौ अट्ठासी में कराया। पूर्ण निर्माण किसने कराया है? फतेह सिंह ने कराया है। इसका पूर्ण निर्माण किसने कराया? फतेह सिंह ने। और यहाँ पे एक सौर वेधशाला है जिसका निर्माण उन्नीस सौ पचहत्तर में अहमदाबाद सौर वेधशाला के द्वारा कराया गया। महाराणा प्रताप का यहाँ पे स्मारक भी है। कहाँ पे? फतेह सागर झील में। फतेह सागर झील कहाँ पे दोस्तों? उदयपुर के अंदर है। इसका पूर्ण, इसका निर्माण महाराणा जगत सिंह ने कराया। किसने कराया है? महाराणा जगत सिंह ने, जय सिंह ने इसका निर्माण कराया है। पूर्ण निर्माण फतेह सिंह ने कराया है, इसलिए इस जो झील का नाम है फतेह सिंह, फतेह सागर झील। और यहाँ पे फतेह सागर झील में एक सौर वेधशाला है। 1975 में इसका, इसका यहाँ पे स्थापना की गई थी सौर वेधशाला की। और सौर वेधशाला की जो स्थापना किसने की है? अहमदाबाद सौर वेधशाला के द्वारा किया गया है 1975 के अंदर। अब हम बात करते हैं पिछोला झील। पिछोला झील जो है उदयपुर का, उदयपुर का जो पिछोला झील है बहुत प्राचीन और सुंदर झील है। राणा लाखा के काल में यह निर्मित किया गया है। इसका निर्माण किसने किया है? चिड़िया मार व बिच्छू मार बंजारों ने अपने बैलों की स्मृति में किया है। ठीक है, चिड़िया मार व बिच्छू मार जो बंजारे हैं उन्होंने अपने बैलों की स्मृति में कराया है। चबूतरा, कौन सा चबूतरा है? नटनी का चबूतरा है यहाँ पे। ठीक है, जो पिछोला झील है, पिछोला झील के किन, किसके किनारे है? उदयपुर। उदयपुर जो है वो पिछोला, उदयपुर के पिछोला गांव के अंदर, पिछोली गांव में पिछोला झील है। ठीक है, पिछोली गांव में पिछोला झील है। उदयपुर की सबसे प्राचीन और सुंदर झील कहा जा सकता है। राणा लाखा के काल में यह निर्मित है और इसका निर्माण चिड़िया मार व बिच्छू मार बंजारों ने अपने बैलों की स्मृति में कराया था। और यहाँ पे एक चबूतरा बना हुआ है फ्रेंड, उस चबूतरे को नटनी का चबूतरा कहते हैं। किसका चबूतरा? नटनी का चबूतरा। उदयपुर में सर्वाधिक मीठे पानों की, मीठे पानी की झील है। ये चीज याद रखना, उदयपुर में जो है सबसे ज्यादा मीठे पानी की झील है। ठीक है, ठीक है दोस्तों, एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। हमने सबसे पहले देखा है यहाँ पे जयसमंद झील। जयसमंद जो झील है इसका निर्माण महाराणा जय सिंह ने कराया है। जयसमंद झील का दूसरा नाम है ढेबर झील। जयसमंद झील में गोमती नदी का जो है पानी रोककर जयसमंद झील का निर्माण कराया गया है। जयसमंद झील की जो लंबाई है वो है पंद्रह किलोमीटर और चौड़ाई है ढाई किलोमीटर। राजस्थान में अगर मीठे पानी की कृत्रिम झील में बात की जाए तो जो जयसमंद झील है वो सबसे बड़ी झील है। जयसमंद जो झील है वो राजस्थान में मीठे पानी की झीलों में सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। ठीक है, अब हम बात करते हैं फतेह सागर झील। फतेह सागर जो झील है वो उदयपुर के अंदर है। इसका निर्माण महाराणा जय सिंह ने सोलह सौ अट्ठासी में कराया था, लेकिन इस जो झील का पूर्ण निर्माण फतेह सिंह द्वारा कराया गया, इसलिए ही इस झील का नाम फतेह सागर झील पड़ा। ठीक है, फतेह सागर झील में एक सौर वेधशाला भी है। इस सौर वेधशाला का निर्माण उन्नीस सौ पचहत्तर में किया गया है और इस वेधशाला का निर्माण अहमदाबाद सौर वेधशाला द्वारा किया गया है। और जो है फतेह सागर झील में महाराणा प्रताप का स्मारक भी आपको मिल जाएगा। नेक्स्ट पिछोला झील। नेक्स्ट कौन सा है? पिछोला झील। पिछोला झील जो है वो उदयपुर की सबसे प्राचीन व सुंदर झील में से गिनी जाने वाली एक झील है। पिछोला झील राजस्थान की सबसे प्राचीन और सुंदर झील में से एक है। पिछोला झील का निर्माण जो है बिच्छू मार और चिड़िया मार बंजारों ने अपने बैलों की स्मृति में कराया था। जो बैल थे उनके उनके बैलों की स्मृति में बिच्छू मार और चिड़िया मार बंजारों ने किया था और इसका निर्माण राणा लाखा के काल में हुआ है। यहाँ पे एक चबूतरा बना हुआ है, उस चबूतरे को नटनी का चबूतरा कहा गया है। किसका चबूतरा? नटनी का चबूतरा। उदयपुर में सर्वाधिक मीठे पानी के झीलों की संख्या है और खारे पानी खारे पानी की झील की अगर बात करें तो वो कहाँ पे है? नागौर में। नागौर में सबसे ज्यादा खारे पानी की झीलों की संख्या अधिक है और अगर मीठे पानी की बात करें तो वो उदयपुर है। वो कौन सी सिटी है? उदयपुर है। उदयपुर की प्रमुख नदियां, उदयपुर की जो प्रमुख नदियां हैं अब हम उनके बारे में बात कर रहे हैं। पहला नदी है आयड़ नदी या बेड़च नदी, गोगुंदा की पहाड़ पे है। इसका उद्गम जो है गोगुंदा की पहाड़ियों से होता है और समापन जो है वो बिगोद भीलवाड़ा में होता है। ठीक है, उदयपुर की जो प्रमुख नदियां की बा, बात कर रहे हैं हम, इसमें सबसे पहला है आयड़ नदी या बेड़च नदी। आयड़ नदी या बेड़च नदी का उद्गम जो है गोगुंदा की पहाड़ियों से होता है और समापन जो है बिगोद भीलवाड़ा में होता है।
पानी उदय सागर झील में जाता है। जो इसका पानी है वो कहाँ जाता है? उदय सागर झील में जाता है। सभ्यता कौन सी सभ्यता है? आहड़ सभ्यता। सभ्यता कौन सी लगती है इसमें? आहड़ सभ्यता। उदयपुर की प्रमुख नदियों में पहला नदी कौन सा हुआ? आयड़ नदी या बेड़च नदी। गोगुंदा की पहाड़ियों से इसका उद्गम होता है। समापन बिगोद भीलवाड़ा में होता है। इसका पानी उदय सागर झील में जाता है। कौन सी झील में? उदय सागर झील में जाता है। और यहाँ पे आहड़ सभ्यता जो है वो आयड़ नदी के किनारे ही बसी थी, हुई थी, ठीक है। चित्तौड़गढ़ जो है वो बेड़च नदी के किनारे बसा हुआ है, ठीक है। और चित्तौड़गढ़ किसके नदी के किनारे? बेड़च नदी के किनारे। तो ये नदी कंप्लीट हो गई। पहला आयड़ नदी। आयड़ नदी गोगुंदा की पहाड़ियों से निकलती है और समापन बिगोद भीलवाड़ा के अंदर हो जाता है। पानी उदय सागर झील में जाता है इसका, ठीक है। और सभ्यता कौन सी है? आहड़ सभ्यता है। जो इसका पानी है वो उदय सागर झील में इसका पानी जाता है। और ये जो सभ्यता कौन सी हुई थी यहाँ पे? आहड़ सभ्यता यहाँ पे हुई थी। चित्तौड़गढ़ जो है वो बेड़च नदी किनारे ही बसा हुआ है, ठीक है फ्रेंड। अब हम बात कर रहे हैं सोम नदी। सोम नदी का जो उद्गम है वो बिच्छा मेड़ा की पहाड़ी से है। किसकी? बिच्छा मेड़ा की पहाड़ी से सोम नदी का उद्गम होता है। यहाँ पे एक बांध बना हुआ है, सोम कागदर, सोम कागदर बांध सोम नदी के ऊपर बना हुआ है, ठीक है। सोम कागदार जो बांध है वो सोम नदी के ऊपर बना हुआ है। सोम नदी का उद्गम कहाँ पे होता है? बिच्छा मेरा की पहाड़ी से होता है। कहाँ से? बिच्छा मेड़ा की पहाड़ी से। यहाँ पे बांध बना हुआ है, सोम कागदार बांध। साबरमती नदी, साबरमती नदी जो है उदयपुर में अरावली की पहाड़ियों से समापन जो है इसका सम, खंबात की खाड़ी गुजरात में, खंबात की खाड़ी गुजरात में साबरमती जो नदी है। देखो नदियों से रिलेटेड आपको ये ध्यान रखना होगा फ्रेंड कि जो ये नदी है उसका उद्गम कहाँ पे हो रहा है और उसका समापन कहाँ पे हो रहा है। अगर हम साबरमती नदी की बात करें तो साबरमती जो नदी है वो उदयपुर के अरावली की पहाड़ियों से उद्गम होता है। उदयपुर में जो अरावली की पहाड़ियां हैं वहां से इसका उद्गम हो रहा है और इसका समापन जो है वो खंबात की खाड़ी, खंबात की खाड़ी गुजरात के अंदर हो रहा है, ठीक है। तो ये नदियां कंप्लीट हो गई फ्रेंड। तो एक बार हम इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। उदयपुर की प्रमुख नदियों की अगर हम बात करें तो यहाँ पे सबसे पहले आपको मिलेगा आयड़ नदी या बेड़च नदी। आयड़ नदी और बेड़च नदी जो है गोगुंदा की पहाड़ी से निकलती है और इसका समापन जो है बिगोद भीलवाड़ा में होता है। पानी जो है वो उदय सागर झील में जाता है और इसकी सभ्यता जो है वो आहड़ सभ्यता है। कौन सी सभ्यता? आहड़ सभ्यता।
चित्तौड़गढ़ बेड़स नदी के किनारे ही बसा हुआ है। अब बात करते हैं हम सोम नदी की। सोम नदी जो है इसका उद्गम बिच्छा मेड़ा की पहाड़ी से है और ये जो बांध बना हुआ है वो बांध है सोम कागदार बांध है। कौन सा बांध है? सोम कागदार बांध है, ठीक है। साबरमती नदी उदयपुर में अरावली की पहाड़ी है, वहां से निकलती है साबरमती नदी और इसका समापन होता है खंबात की पहाड़ी गुजरात के अंदर, ठीक है। ये हमने पहले ही पढ़ लिया था कि जो उदयपुर सिटी है उसका सबसे ज्यादा जो है सीमा गुजरात से मिलती है। नेक्स्ट, खनिज। खनिज जो है कौन सा खनिज मिलता है? सीसा, जस्ता व चांदी। सीसा, जस्ता व चांदी जो है वो हमें सबसे ज्यादा उदयपुर में मिलती है। जवार की, जावर की खान राणा लाखा के समय हमें यहाँ पे जावर की खान मिली थी। इसको जो सीसा, जस्ता और चांदी है इसको जुड़वा खनिज या गैलिनो खनिज भी कहते हैं। इसको जुड़वा या गैलिनो खनिज भी कहते हैं। पन्ना, काला गुमान देवपुरा। पन्ना जो है वो काला गुमान देवपुरा में मिला है। घिया पत्थर देवपुरा सालोज के अंदर और नाथरा की पाल में हमें घिया पत्थर की अधिकता है। तो देखो खनिज के अंदर हम देख रहे हैं फ्रेंड, पहला है सीसा, जस्ता एवं चांदी। सीसा, जस्ता और जो चांदी है वो हमें सबसे ज्यादा उदयपुर के अंदर मिला है। वो हमें सबसे ज्यादा कहाँ मिला है? उदयपुर में मिला है। यहाँ पे हमें जावर की खान मिली है, इसको जुड़वा खनिज कहा जाता है या गैलिनो भी कहा जाता है। इसको जुड़वा खनिज या गैलिनो भी कहते हैं, ठीक है। किसको? सीसा, जस्ता व चांदी को, इसको जुड़वा खनिज या गैलिनो भी कहा जाता है, ठीक है। अब अगर हम पन्ना की बात करें तो पन्ना जो है काला गुमान व देवपुरा के अंदर हमें पन्ना मिला है। घिया पत्थर की हम बात करें तो देवपुरा सालोज या नाथरा की पाल के अंदर हमें घिया पत्थर मिला है। अब हम बात करते हैं राजमहल सिटी पैलेस की। यहाँ पे एक राजमहल सिटी पैलेस है। पिछोला झील के किनारे बने भव्य झील, भव्य महल जिन्हें इतिहासकार फर्ग्यूसन ने राजस्थान के विंडसर महलों की संज्ञा दी है। किस, किसने? फर्ग्यूसन ने। क्या कहा है? राजस्थान के विंडसर महलों की संज्ञा दी है। इनको मानक महल, मोती महल, प्रताप कक्ष आदि भी कहा जाता है, ठीक है। मानक महल, मोती महल, प्रताप कक्ष आदि भी आदि प्रसिद्ध है यहाँ पे। कहाँ पे? राजमहल सिटी पैलेस में। राजमहल सिटी पैलेस जो है पिछोला झील के किनारे बने भव्य महल है। राजमहल सिटी पैलेस कहाँ बना हुआ है? सिटी पैलेस देखो दो जगह है, एक जयपुर के अंदर है और एक उदयपुर के अंदर है। जो ये कहाँ पे बना हुआ है? ये पिछोला झील के किनारे भव्य महल है, ठीक है। जिन्हें जो इतिहासकार फर्ग्यूसन, फर्ग्यूसन ने क्या कहा है? राजस्थान के विंडसर महलों की संज्ञा दी है। इसलिए बहुत सुंदर बना हुआ है ये जो राजमहल है, इसलिए फर्ग्यूसन ने इसको विंडसर महलों की संज्ञा भी दी है। और इस राजमहल के अंदर मानक महल, मोती महल और प्रताप कक्ष आदि इसमें बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। पिछोला झील के किनारे बना हुआ है ये।
नेक्स्ट है फ्रेंड सहेलियों की बाड़ी। नेक्स्ट हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? सहेलियों की बाड़ी। इसका जो निर्माण है वो संग्राम सिंह सेकंड ने कराया था। पूर्ण निर्माण जो है वो फतेह सिंह ने कराया है। राजकुमारियां अपने सहेलियों के साथ मनोरंजन के लिए यहाँ पे आती है, ठीक है। सहेलियों की जो बाड़ी है इसका निर्माण संग्राम सिंह सेकंड ने कराया है। संग्राम सिंह सेकंड के कराने के बाद जो इनका पूर्ण निर्माण है वो फतेह सिंह ने कराया था, ठीक है। राजकुमारियां जो या जो उनके अपने सहेलियों के साथ मनोरंजन के लिए यहाँ पे आती थी, जो ये है सहेलियों की बाड़ी के अंदर। उदयपुर के अभ्यारण्य कौन कौन से हैं? तो यहाँ पे एक तो है फुलवाड़ी की नाल, दूसरा है सज्जनगढ़ अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य, जयसमंद अभ्यारण्य, गुरु गोविंद सिंह चट्टान बड़ा, बड़ा उद्यान बाग, जापानी उद्यान और भामाशाही उद्यान, ठीक है। राजस्थान उदयपुर की अगर हम बात करें तो उदयपुर में सर्वाधिक क्या है? अभ्यारण्य है, ठीक है। राजस्थान के अंदर अगर अभ्यारण्य की बात करोगे तो आप उदयपुर जिले के अंदर आपको सबसे ज्यादा अभ्यारण्य मिलेंगे। इसमें आपको सबसे पहले मिलेंगे फुलवाड़ी की नाल अभ्यारण्य, जो ये फुलवाड़ी की नाल अभ्यारण्य के अंदर मानसी वाकल जो एक सुरंग बना हुआ है, बहुत बड़ा सुरंग है ये, ठीक है। तो आप तो केवल नाम याद रख लो, फुलवाड़ी की नाल, सज्जनगढ़, कुंभलगढ़, जयसमंद, गुरु गोविंद सिंह चट्टान बाग, जापानी उद्यान और भामाशाही उद्यान जो है वो ये उदयपुर सिटी के अंदर है, ठीक है। अब हम इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं। चित्रकला का एक संसाधन है, सरस्वती संस्थान है, सरस्वती भंडार। चित्रकला का एक संस्थान कौन सा मिला है हमें यहाँ पे? सरस्वती भंडार है, वो उदयपुर में है। राजस्थान साहित्य अकादमी जो है वो उदयपुर में है, उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर इसकी स्थापना की गई थी, राजस्थान साहित्य अकादमी। सर्वाधिक हल्दी का उत्पादन कहाँ पे होता है? झाड़ोल के अंदर होता है। सर्वाधिक जो हल्दी है उसका उत्पादन कहाँ होता है? झाड़ोल के अंदर। चित्रकला का एक संसाधन मिला, संस्थान मिला है, वो है सरस्वती भंडार। दूसरा है राजस्थान साहित्य अकादमी, वो कहाँ पे है? उदयपुर में। इसकी स्थापना हुई है उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर। सर्वाधिक हल्दी का उत्पादन है जो वो होता है झाड़ोल के अंदर, ठीक है। फिर देखो जो देश का प्रथम दुग्ध विश्वविद्यालय है फ्रेंड, वो यहाँ पे ही है उदयपुर के अंदर। देश का प्रथम दुग्ध विश्वविद्यालय विज्ञान विद्यालय वो आपको कहाँ मिलेगा? उदयपुर के अंदर मिलेगा। देश का प्रथम मार्शल आर्ट विद्यालय जो है फ्रेंड वो भी आपको यहीं मिलेगा, ठीक है, उदयपुर में। फिर हम बात करते हैं प्रमुख मेले की, कौन कौन से मेले लगते हैं। तो महाराणा प्रताप की जयंती, महाराणा प्रताप की जो जयंती है वो हल्दी घाटी, राजसमंद और चावंड उदयपुर दोनों जगह मनाई जाती है। हल्दी घाटी जो महाराणा प्रताप है उनकी जो जयंती है फ्रेंड वो हल्दी घाटी, राजसमंद और चावंड उदयपुर दोनों जगह मनाई जाती है। महाराणा प्रताप की जयंती, महाराणा प्रताप का जन्म हुआ था 9 मई 1540 को, 9 मई 1540 को इनका जन्म हुआ है। शासक बने हैं 1 मार्च पंद्रह सौ बहत्तर, 1 मार्च पंद्रह में ये शासक बने हैं और इनकी मृत्यु हुई है 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे, 19 जनवरी पंद्रह सौ सत्तानवे को। लेकिन जो इनकी जयंती मनाई जाती है फ्रेंड, वो मनाई जाती है ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को। ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को इनकी जन्म, इनकी जयंती मनाई जाती है। ठीक है, प्रमुख मेलों के अगर हम बात कर रहे हैं उदयपुर की, तो सबसे पहला मेला है महाराणा प्रताप की जयंती। महाराणा प्रताप की जो जयंती है, एक तो हल्दी घाटी राजसमंद और दूसरा चावंड उदयपुर में मनाई जाती है। कब मनाई जाती है? ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को। कब? ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को, ये याद रखना फ्रेंड। जबकि महाराणा प्रताप की जो, महाराणा प्रताप का जो जन्म है वो 9 मई 1540 को हुआ है, लेकिन तिथि के अनुसार महाराणा प्रताप की जयंती मनाई जाती है ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को। अब एक है ऋषभ देव जी का मेला, धुलेव गांव कोयल नदी किनारे है ये। एक है विक्रमादित्य का मेला, एक है शिल्पग्राम का मेला। शिल्पग्राम का मेला शिल्पग्राम उदयपुर में लगता है 21 से 31 दिसंबर तक। 21 से 31 दिसंबर तक ये मेला बढ़ता है। ऋषभ देव जी का मेला धुलेव गांव के अंदर कोयल नदी के किनारे। विक्रमादित्य का मेला भी यहाँ पे लगता है उदयपुर के अंदर। शिल्पग्राम का मेला शिल्पग्राम गांव के अंदर लगता है, 21 से 31 दिसंबर तक भरा जाता है। मेवाड़ महोत्सव जो है वो अप्रैल माह में होता है, लेकिन ये जो ये जो मेला है ये पर्यटक विभाग द्वारा आयोजित किया जाता है। किसके द्वारा? पर्यटन विभाग द्वारा आयोजित होता है। कौन सा? मेवाड़ महोत्सव। एक घींगा गौर मेला लगता है। घींगा गौर मेला कब? वैशाख कृष्ण तृतीया को, वैशाख कृष्ण तृतीया को। ठीक है, तो एक बार मेले जो है वो एक बार हम इसको डिस्कस कर लेते हैं। प्रमुख मेले में पहला है महाराणा प्रताप की जयंती, जो कि ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया को चावंड उदयपुर और हल्दीघाटी राजसमंद दोनों जगह। दूसरा मेला है ऋषभ देव जी का मेला, हमने अभी पढ़ा है ऋषभ देव जी का मंदिर, काली काला बाबू जी का मंदिर और केसरीनाथ जी का मंदिर का हम डिटेल में पढ़ा है। ये धुलेव गांव कोयल नदी के किनारे स्थित है। विक्रमादित्य का मेला, फिर शिल्पग्राम का मेला शिल्पग्राम के अंदर लगता है, 21 से 31 दिसंबर तक भरा जाता है। फिर है मेवाड़ महोत्सव। मेवाड़ महोत्सव जो है फ्रेंड अप्रैल माह में पर्यटन विभाग द्वारा आयोजित किया जाता है। ठीक है, फिर एक है घींगा और गौर मेला। घींगा गौर मेला जो है वो वैशाख शुक्ल तृतीया, वैशाख कृष्ण तृतीया को भरा जाता है। ठीक है फ्रेंड, तो ये जो उदयपुर सिटी थी फ्रेंड वो पूरी कंप्लीट हो गई है। उदयपुर सिटी का हमने पूरा जो है डिस्कस कर लिया है एंड टू एंड। ठीक है, इसके हमने सारी चीज़ों के ऊपर ये फोकस किया है, कुछ भी हमने नहीं छोड़ा। इसकी हमने नदी भी देखी है, इसके हमने झील भी पढ़े हैं, इसके हमने अभ्यारण्य के बारे में डिस्कस किया है, मंदिरों के ऊपर भी हमने डिस्कस किया है। ठीक है, स्थापना कब हुई है इसकी, कौन कौन से अन्य नाम हैं, इन सब के ऊपर हमने इस पर डिस्कशन किया है फ्रेंड। तो अब मेरा आपसे ये रिक्वेस्ट है फ्रेंड कि जो मेरा ये चैनल है Edu hub online classes, इसको आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that आपको राजस्थान जिला दर्शन के सारे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे, ठीक है। और अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो इस पर आप लाइक करें। अगर कुछ कन्फ्यूजन है आपको तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं, तो मैं आपको उसका आंसर दूंगा, ठीक है फ्रेंड। तो आज के लिए हम क्लोज करते हैं। Thank you friend, have a nice day.